Hello students, I welcome all of you in Kenes Educare. Today we are solving practice set number 8.2. आज हम सॉल्व करने वाले हैं practice set number 8.2 of your chapter quadrilateral construction and types. ठीक है, तो स्टूडेंट्स ये चैप्टर है आपका 8 मैथमेटिक्स का। तो स्टूडेंट्स ये जो प्रैक्टिस सेट है 8.1, हमने जो कंस्ट्रक्शन देखा था एंड क्वाड्रिलेटरल के टाइप्स मतलब rectangle, square and rhombus. So on this concept हम यहाँ पर प्रैक्टिस सेट 8.2 सॉल्व करने वाले हैं। ठीक है, तो आइए देखते हैं क्वेश्चन नंबर 1 क्या है। तो स्टूडेंट देखिए यहाँ पर क्वेश्चन नंबर 1 है, Draw a rectangle ABCD such that length of AB is equal to 6 centimeter and length of BC is equal to 4.5 centimeter। ठीक है, तो स्टूडेंट्स यहाँ पर देखिए उन्होंने क्या कहा है, ये रेक्टेंगल दिया है। मतलब रेक्टेंगल कैसे दिखता है आपको, फर्स्ट यहाँ पर एक रफ डायग्राम ड्रॉ कर लेनी है। ठीक है, यहाँ पर देखिए उन्होंने क्या कहा है, AB, तो A ये B ये C and D। ठीक है, आपको स्टूडेंट्स ध्यान रखना है, रफ डायग्राम भी आपको with the help of scale and pencil से ड्रॉ करना है, फ्री हैंड ड्रॉ नहीं करना है। ठीक है, तो ए बी कितना दिया है यहाँ पर 6 सेंटीमीटर, आप अप्रोक्सीमेटली यहाँ पर स्मॉल डायग्राम ड्रॉ कर दीजिए। ठीक है, सो ए बी दिया है 6 सेंटीमीटर, बी सी दिया है 4.5 सेंटीमीटर। ठीक है, तो हमें ये पूरा रेक्टेंगल यहाँ पर कंस्ट्रक्ट करना है। So first draw segment A B. ठीक है, तो पहले हम यहाँ पर सेगमेंट ए बी को ड्रॉ करते हैं। ठीक है, तो स्टूडेंट देखिए मैंने यहाँ पर एक सेगमेंट ड्रॉ कर दी, इसे हम नाम देते हैं यहाँ पर ए एंड बी। ये ए है और ये बी पॉइंट हमारा यहाँ पर आ गया। ठीक है, इसका डायमेंशन क्या है यहाँ पर 6 सेंटीमीटर। ठीक है, आफ्टर that आपको क्या करना है, देखिए आपको ऑलरेडी पता है रेक्टेंगल के सभी एंगल्स क्या है 90 डिग्री ही होते हैं। So with the help of set square आप यहाँ पर बी से एक लाइन यहाँ पर ड्रॉ करेंगे, तो यहाँ पर इसे नाम देंगे हम यहाँ पर सी पॉइंट। ठीक है, तो स्टूडेंट्स ऑलरेडी हमें पता है अपोजिट साइड्स ऑफ रेक्टेंगल क्या होती है, कॉन्ग्रुएंट होती है। So therefore A B is equal to D C हो जाएगा and B C is equal to A D हो जाएगा। सो आपको क्या करना है, यहाँ पर सी से यहाँ पर ए बी जितना डिस्टेंस लेके आर्क बनाना है। दे आफ्टर that आपको क्या करना है, सी बी जितना डिस्टेंस लेके ए से आपको यहाँ पर आर्क बनाना है। तो आपको ये पॉइंट जो मिलता है ये आपका डी पॉइंट यहाँ पर बन जाएगा। ठीक है, so first we draw from the point C and यहाँ पर पॉइंट ए से। ठीक है, तो यहाँ पर ए से मतलब आपको क्या करना है, बी सी डिस्टेंस लेना है एंड सी से आपको ए बी डिस्टेंस लेना है। तो आपको ये पॉइंट मिल जाता है पॉइंट डी। तो आपको आपको क्या करना है, अभी A D and D C connect कर लेना है। ठीक है, तो यहाँ पर A D and D C हमने कनेक्ट कर लिया, तो आपका ये पूरा रेक्टेंगल यहाँ पर बन गया। तो आपको यहाँ पर इसके डायमेंशन भी देने हैं, यहाँ पर ये 90 डिग्री, ये 90 डिग्री, ये 90 डिग्री और ये भी 90 डिग्री और ये है 4.5 सेंटीमीटर। ठीक है, तो I think ये आपको क्वेश्चन समझ में आ चुका होगा। अभी हम देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। देखिए स्टूडेंट्स क्वेश्चन नंबर 2 है ड्रॉ अ स्क्वायर। अभी हमें स्क्वायर ड्रॉ करना है W X Y Z with the side 5.2 centimetre. ठीक है, तो स्टूडेंट्स स्क्वायर का मतलब क्या होता है, यहाँ पर स्क्वायर के सभी साइड्स क्या होते हैं, इक्वल लेंथ के ही होते हैं। अगर यहाँ पर ये 5.2 है तो ये भी क्या हो जाएगा 5.2 हो जाएगा, ये भी क्या हो जाएगा 5.2 और ये भी क्या हो जाएगा 5.2। एंड ऑलरेडी हमें पता है स्क्वायर के सभी एंगल्स क्या होते हैं, 90 डिग्री ही होते हैं। सो देयरफॉर हमें पहले क्या करना है, एक सेगमेंट ड्रॉ कर लेनी है यहाँ पर, इसे नाम देते हैं हम यहाँ पर डब्ल्यू एंड एक्स। ठीक है, आफ्टर that देखिए W X Y and Z ठीक है। अभी आपको क्या करना है, देखिए डब्ल्यू से आप यहाँ पर with the help of set square से यहाँ पर, यहाँ पर एक सेगमेंट ड्रॉ कर सकते हैं 5.2 डिस्टेंस की एंड यहाँ पर एक्स से भी, ठीक है। तो यहाँ पर इसके डायमेंशन देते हैं। सो, ये है हमारा 5.2, ठीक है। या तो आप यहाँ पर देखिए यहाँ पर टू मेथड से आप इसे ड्रॉ कर सकते हैं, ठीक है। So with the help of protractor and with the help of set square से अभी आप इसे ड्रॉ कर सकते हैं, ठीक है। सेट स्क्वायर से क्या करना है आपको, सेट स्क्वायर डायरेक्टली यहाँ पर पुटअप करना है। अगर आपके सेट स्क्वायर आपने रखा तो ये एज आपको यहाँ पर मैच कर देनी है, यहाँ पर 5.2 जितना डिस्टेंस है वहाँ पर आपको पॉइंट लाइन ड्रॉ कर लेनी है, ठीक है। सो प्रोटेक्टर से कैसे करेंगे, आपको क्या करना है, 90 डिग्री का यहाँ पर एक परपेंडिकुलर ड्रॉ कर लेना है। Then उसके बाद 5.2 जितना डिस्टेंस लेके आर्क मार देना तो आपको ये पॉइंट यहाँ पर जेड मिल जाएगा, ठीक है। सो यहाँ पर हम क्या करते हैं, डब्ल्यू से एक और एक्स से एक, यहाँ पर हमें दो पॉइंट मिल जाते हैं। विद the help of हमने सेट स्क्वायर से यहाँ पर ड्रॉ कर दिया तो ये जेड है और ये वाई है, ठीक है। आफ्टर that आपको जेड एंड वाई कनेक्ट कर लेना है, ठीक है। तो जेड एंड वाई मैंने यहाँ पर कनेक्ट कर लिया, ठीक है। सो ये भी डिस्टेंस क्या है यहाँ पर 5.2 सेंटीमीटर है, ये भी 5.2 सेंटीमीटर एंड आपको क्या करना है, सभी एंगल्स भी 90 डिग्री ही शो करने हैं, ठीक है। तो ये यहाँ पर सभी 90 डिग्री यहाँ पर आ गए। सो I think ये क्वेश्चन आपको समझ में आ चुका होगा। अभी हम सॉल्व करते हैं नेक्स्ट वन। देखिए स्टूडेंट्स क्वेश्चन नंबर थ्री है, draw a rhombus K L M N such that its side is a 4 centimetre and measure of angle K is equal to 75 degree, ठीक है। तो स्टूडेंट्स रोम्बस मतलब क्या होता है, यस ऑलरेडी हमें पता है रोम्बस के सभी साइड जो है यहाँ पर क्या होते हैं, कॉन्ग्रुएंट होते हैं, बट इसके सभी एंगल्स यहाँ पर 90 डिग्री नहीं होते, ठीक है। तो if we give the K L M N, ठीक है, तो ये साइड इससे इक्वल है, ये इससे इक्वल है और ये सभी यहाँ पर कॉन्ग्रुएंट है। हमें के एंगल दिया है 75 डिग्री, ठीक है। So first we draw K L, K L हम ड्रॉ करते हैं 4 सेंटीमीटर के, तो यहाँ पर 4 सेंटीमीटर की हमने के एल सेगमेंट ड्रॉ कर ली, ठीक है। तो के एल सेगमेंट यहाँ पर बन गई। आफ्टर that आपको क्या करना है, के से 75 का एंगल ड्रॉ कर लेना है, तो ये 75 का यहाँ पर आ गया। Then उसके बाद के से आपको क्या करना है, राउंडर में आपके के एल जितना डिस्टेंस लेके आपको आर्क मार देना है, तो यहाँ पर आर्क आ गया, आर्क बना के दिया। सो ये पॉइंट आ जाता है हमारा एन पॉइंट, ठीक है। आफ्टर that आपको क्या करना है, देखिए 4 सेंटीमीटर आपके राउंडर में लेना है, एन से और एल से आपको आर्क बनाना है, ठीक है। तो यहाँ पर दो आर्क हमने बना दिए, तो ये पॉइंट हमारा बन जाता है एम। Then आपको यहाँ पर N M and L M connect कर लेना है, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए N M and L M हमने कनेक्ट कर लिया। Then उसके बाद आप यहाँ पर देखिए इसे 4 सेंटीमीटर आप यहाँ पर इसे शो कर सकते हैं कि ये सभी साइड्स क्या है यहाँ पर इक्वल लेंथ के ही है, ठीक है। यहाँ पर 4 सेंटीमीटर ये है 75 डिग्री का, ठीक है। तो ये आपका रोम्बस यहाँ पर बन गया, ठीक है। So now we solve next one. देखिए क्वेश्चन नंबर 4 है, if a diagonal of rectangle is a 26 centimetre and one side is a 24 centimetre, find the other side. हमें यहाँ पर अदर साइड फाइंड आउट करनी है, ठीक है। तो students first we draw diagonal, हम यहाँ पर डायगोनल ड्रॉ करते हैं, ये है 26 सेंटीमीटर का, तो ये बन जाती है 24 सेंटीमीटर की। हमें यहाँ पर नेम देना है ए, ये बी ये सी एंड ये डी पॉइंट, ठीक है। ऑलरेडी हमें पता है रेक्टेंगल के सभी एंगल्स क्या होते हैं, 90 डिग्री ही होते हैं। सो देयरफॉर यहाँ पर 90 डिग्री आ जाएगा, ठीक है। तो स्टूडेंट देखिए यहाँ पर ये 26 दिया है, ये 24 दिया है, क्या हम यहाँ पर इसे फाइंड आउट कर सकते हैं? Because उन्होंने अदर साइड कही, मतलब बीसी या तो डीए हमें फाइंड आउट करना है। ऑलरेडी हमें पास देखिए ए बी है, ए सी है, क्या हम यहाँ पर बीसी फाइंड आउट कर सकते हैं? कर सकते हैं with the help of Pythagoras theorem. तो हम यहाँ पर लिखते हैं, देखिए, so first of all quadrilateral A B C D is a given, क्या है गिवन? ये रेक्टेंगल है, ठीक है। सो यहाँ पर ये गिवन रेक्टेंगल है, हमने यहाँ पर लिख दिया, ठीक है। सो आप यहाँ पर ऐसे भी लिख सकते हैं, let A B C D is a given rectangle. In that आप ऐसे लिख सकते हैं A C is equal to 26 centimetre and A B is equal to लिखना है आपको 24 सेंटीमीटर, ठीक है। अब लिखेंगे इन ट्रायंगल, कौन सा triangle? A B C, angle A B C is equal to क्या है? 90 degree, because all angles of rectangle क्या होते हैं? Are 90 degree, okay. So therefore triangle ABC में देखिए यहाँ पर 90 डिग्री आ गया, मतलब सो बाय पाइथागोरस थ्योरम, तो यहाँ पर हम लिखते हैं by Pythagoras theorem, by Pythagoras theorem, Pythagoras theorem, by Pythagoras theorem क्या हम यहाँ पर लिख सकते हैं? देखिए यहाँ पर क्या आ जाएगा, तो A C square is equal to A B square plus यहाँ पर बी सी स्क्वायर यहाँ पर आ गया, ठीक है। सो अभी देखिए तो यहाँ पर हम इसकी वैल्यू पुट करते हैं, ए बी का यहाँ पर 24 सेंटीमीटर है, 24 का स्क्वायर प्लस बी सी हमें फाइंड आउट करना है, ए सी दिया है 26 का स्क्वायर, ठीक है। सो देयरफॉर देखिए 26 का स्क्वायर क्या होता है? यस, 26 का स्क्वायर होता है 676। Then आपको यहाँ पर देखिए 24 का भी स्क्वायर आपको पता होना चाहिए, ठीक है। 24 का स्क्वायर होता है 576, तो यहाँ पर 576 आ गया, ठीक है। Then plus B C square यहाँ पर आ गया, ठीक है। तो स्टूडेंट देखिए यहाँ पर 676 minus 576 is equal to B C square यहाँ पर आ गया। So therefore B C square is equal to 100 आ गया। Taking square root both side, so we get B C is equal to in root यहाँ पर 100 आ गया। So B C is equal to क्या आ गया यहाँ पर? Yes, B C is equal to हमें मिला 10, ठीक है। तो स्टूडेंट ये जो स्टेप है आप यहाँ पर with the help of A minus B and A plus B, ये किसका फॉर्मूला है? यस, ये A square minus B square का है, तो यहाँ पर हम यूज कर सकते हैं, कर सकते हैं। देखिए यहाँ पर 26 का स्क्वायर माइनस 24 का स्क्वायर, because ये 24 यहाँ पर प्लस है, इस साइड पे जाके माइनस हो जाएंगे, is equal to B C square. अभी क्या करना है आपको, 26 माइनस 24 एंड 26 प्लस 24। देखिए क्या आता है, 26 माइनस 24 ये 2 आ गया। Then उसके बाद आपको यहाँ पर मल्टीप्लाई, देखिए 26 प्लस 24 कितने होते हैं? यस, यहाँ पर देखिए इसका यहाँ पर एडिशन किया तो यहाँ पर 1, ये कैरी, ये 5 आ गया। तो 50 मल्टीप्लाई बाय 2 कितना आता है? 100। So therefore 100 is equal to B C square आ गया, ठीक है। अगर आपको स्क्वायर वैल्यू पता नहीं हो तो आप यहाँ पर इसी मेथड से भी सॉल्व कर सकते हो, ठीक है। आई बात समझ में? सो, यहाँ पर देखिए बीसी हमें मिला 10 सेंटीमीटर।
सो I think आपको अदर साइड मिल चुकी होगी। यस करेक्ट, हमें अदर साइड मिल गई। तो I think आपको ये क्वेश्चन समझ में आ चुका होगा। अभी हम देखते हैं नेक्स्ट वन। देखिए स्टूडेंट्स, क्वेश्चन नंबर फाइव है, length of diagonals of a rhombus A B C D are 16 centimetre and 12 centimetre, find the side and perimeter of the rhombus. हमें यहाँ पर उसकी साइड एंड यहाँ पर पेरीमीटर फाइंड आउट करनी है, ठीक है। तो स्टूडेंट्स मैंने यहाँ पर एक रोम्बस यहाँ पर ड्रॉ कर दिया, ठीक है। रोम्बस क्या होता है? रोम्बस के सभी साइड क्या होते हैं? यस, रोम्बस के सभी साइड्स यहाँ पर इक्वल लेंथ के होते हैं। तो यहाँ पर हम ए बी सी डी इस रोम्बस को नाम देते हैं A B C and D, ठीक है। देखिए यहाँ पर एक 16 सेंटीमीटर का डायगोनल है और अदर यहाँ पर डायगोनल 12 सेंटीमीटर का है। तो यहाँ पर हम इसे ज्वाइन कर लेते हैं। तो डी बी भी हमने ज्वाइन कर लिया। If we assume ये अगर हमारा 16 का ही है तो बन जाता है 12 का, ठीक है। तो पहले हमें साइड फाइंड आउट करनी है, then उसके बाद पेरीमीटर फाइंड आउट करनी है, ठीक है। तो student first, first of all we write down, हम यहाँ पर लिखते हैं quadrilateral A B C D is a rhombus, ठीक है। अगर आपने यहाँ पर ये स्टेटमेंट लिख दिया तो आप यहाँ पर इजीली इस रोम्बस के सभी प्रॉपर्टी यहाँ पर यूज कर सकते हो। देखिए यहाँ पर ये 16 है, यहाँ पर 12 है। ऑलरेडी हमें पता है रोम्बस के जो डायगोनल्स होते हुए परपेंडिकुलर बाइसेक्टर होते हैं, मतलब ये एंगल क्या होता है यहाँ पर 90 डिग्री होता है। तो हम यहाँ पर इसे ओ पॉइंट करके है, तो यहाँ पर डी ओ सी क्या आता है? यस, डी ओ सी यहाँ पर आता है 90 degree. So therefore and after that ये भी क्या होता है यहाँ पर बाइसेक्ट ईच अदर होते हैं। So therefore D O is equal to O B and A O is equal to O C, ठीक है। So therefore first of all we write down diagonals of rhombus are perpendicular bisector of each other, ठीक है। ये क्या होते हैं? परपेंडिकुलर बाइसेक्टर होते हैं ईच अदर के। सो देयरफॉर we down, हम यहाँ पर लिखते हैं D O is equal to, आप यहाँ पर ऐसे भी लिख सकते हैं length of D O is equal to length of O B is equal to क्या आ जाएगा 16 by two, so we get 8 centimetre. Similarly length of O C is equal to length of O A is equal to 12 by two is equal to 6 centimetre, ठीक है। देखिए यहाँ पर हमें मिला कौन सा डायमेंशन मिला, ये मिला है यहाँ पर 8 सेंटीमीटर do and यहाँ पर ये मिला हमें 6 सेंटीमीटर, ठीक है। यहाँ पर हम 12 और 16 को हटा देते, ठीक है। अभी डीओसी ट्रायंगल में आप देखिए ये 90 डिग्री है, तो क्या हम यहाँ पर पाइथागोरस थ्योरम यूज कर सकते हैं? Yes, so therefore in triangle DOC angle DOC is equal to 90 degree. आप यहाँ पर ऐसे इसे इक्वेशन नंबर 1 कह के यहाँ पर लिख सकते हैं कि so from equation one because ABCD क्या है, रोम्बस है, तो अपने यहाँ पर फ्रॉम इक्वेशन वन लिखा, आप यहाँ पर रोम्बस के सभी प्रॉपर्टी यहाँ पर यूज कर सकते हो, ठीक है। सो देयरफॉर देखिए angle DOC is equal to 90 degree, then after आप यहाँ पर इसे, इससे भी कह सकते हो, इसे भी इक्वेशन नंबर वन करके आप यहाँ पर इसे लिख सकते हो, ठीक है, इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं, ठीक है, आपको यही स्टेटमेंट रिपीट करने की कोई जरूरत नहीं है, ठीक है। तो आप यहाँ पर देखिए इसे इक्वेशन नंबर वन कहें तो भी कोई प्रॉब्लम नहीं, ठीक है। After that DO square plus OC square is equal to DC square because by Pythagoras theorem, ठीक है। सो बाय पाइथागोरस थ्योरम यहाँ पर आ गया। तो डीओ क्या है यहाँ पर, 8 का स्क्वायर प्लस यहाँ पर 6 का square is equal to DC square. So therefore 8 का स्क्वायर होता है 64 प्लस यहाँ पर 36 is equal to DC square. So therefore we get DC square is equal to 100, taking square root both side, तो डीसी हमें मिलता है 10 सेंटीमीटर, ठीक है। देखिए यहाँ पर साइड तो हमें मिली डीसी, एक साइड तो मिली, मतलब सभी साइड्स क्या होते हैं, रोम्बस के सभी साइड्स यहाँ पर इक्वल लेंथ के ही होते हैं। So we get the side of this rhombus as a 10 centimetre. अब यहाँ पर पेरीमीटर फाइंड आउट करनी है, तो therefore perimeter is equal to 4 multiply by DC. So therefore 4 multiply by 10, so we get 40 centimeter. हमें यहाँ पर ये जो यहाँ पर इसकी पेरीमीटर है ये कितनी मिली यहाँ पर 40 सेंटीमीटर हमें यहाँ पर मिली, ठीक है। सो I think ये क्वेश्चन आपको समझ में आ चुका होगा। अभी हम सॉल्व करते हैं नेक्स्ट वन। देखिए स्टूडेंट्स क्वेश्चन नंबर 6 है, find the length of diagonal of a square with side 8 centimetre, ठीक है। तो स्टूडेंट देखिए यहाँ पर मैंने एक स्क्वायर यहाँ पर ड्रॉ कर दिया, ठीक है। तो हम यहाँ पर इसे नेम देते हैं ए, ये बी और ये सी एंड यहाँ पर डी, ठीक है। उन्होंने देखिए क्या है, find the length of diagonal हमें यहाँ पर फाइंड आउट करना है। साइड 8 सेंटीमीटर दी, मतलब ये 8 सेंटीमीटर, ये 8 सेंटीमीटर, ये भी 8 सेंटीमीटर एंड ये भी यहाँ पर 8 सेंटीमीटर ही हो जाएगी। सो देयरफॉर हमें यहाँ पर अगर हमें कहते हैं यहाँ पर ए सी फाइंड आउट करना तो कोई भी प्रॉब्लम नहीं, यहाँ पर डी भी आप यहाँ पर फाइंड आउट कर सकते हैं, ठीक है। ऑलरेडी हमें पता है यहाँ पर इसके सभी एंगल्स क्या होते हैं, 90 डिग्री होते हैं। So we write down first, हम यहाँ पर लिखते हैं let quadrilateral ABCD is a given square. ये यहाँ पर हमें गिवन स्क्वायर दिया है। सो देयरफॉर हम यहाँ पर लिखते हैं all angles of square are 90 degree. So therefore right angle भी आप यहाँ पर लिख सकते हैं, इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं। Therefore in triangle ABC angle ABC is equal to 90 degree. So therefore by which theorem? Yes, by Pythagoras theorem. So Pythagoras theorem. So we get, हमें क्या मिलेगा यहाँ पर AB square plus BC square is equal to AC square, ठीक है।
सो हमें यहाँ पर वैल्यू पुट करनी है, तो यहाँ पर 8 का स्क्वायर प्लस यहाँ पर 8 का square is equal to A C square आ गया। सो देयरफॉर 8 का square 64 plus 64 is equal to A C square, ठीक है। देखिए 64 प्लस 64 क्या होता है, देखिए 4 प्लस 8 आ गया एंड यहाँ पर 128, ठीक है। तो स्टूडेंट देखिए ए सी स्क्वायर, तो A C square is equal to 128 यहाँ पर आ गया, ठीक है। तो taking square root both side, हम यहाँ पर स्क्वायर रूट बोथ साइड लिया तो A C is equal to in root 128 हमें मिलता है, ठीक है। तो स्टूडेंट्स आप यहाँ पर ऐसे भी आंसर लिख सकते हैं in root 128 centimetre, because 128 is not a square of any number. या तो आप यहाँ पर A C is equal to in root 64 multiply by 2, because 64 plus 64 128 होता है। 64 किसका स्क्वायर है, 8 का स्क्वायर है। सो देयरफॉर इसे बाहर निकाले तो 8 रूट टू सेंटीमीटर यहाँ पर आता है, ठीक है। अगर आपको ये मेथड नहीं पता हो तो आप यहाँ पर इतना ही आंसर लिखे तो भी कोई प्रॉब्लम नहीं। अगर आपको ये मेथड आती है तो आप यहाँ पर A C is equal to eight root two centimetre ऐसे भी आंसर लिख सकते हो, ठीक है। आई बात समझ में। अभी हम सॉल्व करते हैं नेक्स्ट वन। देखिए क्वेश्चन नंबर 7 है, measure of one angle of rhombus is 50 degree, find the measures of remaining 3 angles. हमें यहाँ पर रिमेनिंग एंगल्स यहाँ पर फाइंड आउट करना है, ठीक है। तो यहाँ पर हम नेम देते हैं ए, ये बी, ये सी और डी। देखिए यहाँ पर 50 डिग्री है, ठीक है। ऑलरेडी हमें पता है अपोजिट एंगल्स ऑफ रोम्बस क्या होते हैं, कॉन्ग्रुएंट होते हैं, ठीक है। तो if we assume this is the 50 degree, A angle यहाँ पर 50 डिग्री है, तो यहाँ पर डी सी बी हमें फाइंड आउट करना है। So first of all we write down let quadrilateral A B C D is a given rhombus, ठीक है। यहाँ पर गिवन रोम्बस है, सो देयरफॉर हमें यहाँ पर लिखना है अपोजिट एंगल्स ऑफ रोम्बस are क्या होते हैं, कॉन्ग्रुएंट होते हैं, ठीक है। सो देयरफॉर ये अगर यहाँ पर ए 50 डिग्री आता है, therefore angle A is congruent to angle C से यहाँ पर आ गया, मतलब ये इक्वल आ जाएगा, ठीक है। आप यहाँ पर ऐसे भी लिख सकते हैं इज इक्वल टू 50 डिग्री, ठीक है। अभी लेट हम यहाँ पर करते हैं इसे एक्स एज्यूम करते हैं और इसे भी एक्स एज्यूम करते हैं, because D and B यहाँ पर क्या है, अपोजिट एंगल है। एंड यहाँ पर लिखते हैं angle D is equal to angle B is equal to X degree, ठीक है। Let angle D and B is equal to x degree, so therefore angle A plus angle C plus angle D plus angle B is equal to क्या आता है, 360 डिग्री, because इसका रीजन हमें यहाँ पर लिखना है। इसका रीजन क्या लिखेंगे, sum of the measures of the angles of a quadrilateral क्या होता है? यस is 360 degree already हमें पता है रूल ये, ठीक है। सो देयरफॉर देखिए एंगल ए सी क्या है यहाँ पर 50 50 है। सो देयरफॉर ये 50 प्लस ये 50 प्लस ये x, ये x यहाँ पर आ गया इज इक्वल टू 360 डिग्री। तो यहाँ पर इसे सॉल्व कर सकते हैं हम यहाँ पर, यस, तो ये 100 आ गया, तो ये 2x आ गया, तो 100 plus two x is equal to 360, therefore 2x is equal to 360 minus 100, so we get 2x is equal to 360 minus 100 आता है 260, therefore x is equal to 260 divided by 2, so therefore x is equal to 2 1 जा 2 3 जा 0, 130 डिग्री हमें यहाँ पर मिला, ठीक है। मतलब ये D and B यहाँ पर 130 डिग्री हमें मिलता है। So therefore we write down angle D is equal to angle B is equal to 130 degree हमें यहाँ पर मिला, ठीक है। तो हमें ये दो एंगल 130 डिग्री यहाँ पर मिल गए, ठीक है। तो आप यहाँ पर इसका स्टेटमेंट भी यहाँ पर लिख सकते हैं। So measures of remaining three angles are 50 degree, 130 degree and 130 degree, ठीक है। सो आई थिंक ये क्वेश्चन आपको अच्छी तरह से अभी समझ में आ चुका होगा। तो स्टूडेंट्स यहाँ पर ही हमारा प्रैक्टिस सेट नंबर 8.2 यहाँ पर ही एंड हो रहा है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.